हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आज मैं आप लोग को पाकिस्तानी स्ट्रेट सलवार बनाऊंगी। आजकल बहुत चल रही है स्ट्रेट सलवार की। तो यहाँ पे आप स्ट्रेट सलवार बनाना है तो आप पूरा दो मीटर ले लीजिए। अगर आपके पास दो मीटर है तो स्ट्रेट सलवार आराम से बन जाएगी। तो यहाँ पे फोर फोल्ड में मैं बिछा के रख ली हूँ और उससे पहले मैं आयरन लगा ली हूँ। तो फैब्रिक जैसा भी हो आप आयरन लगा लीजिए और बराबर कट करके निकाल लीजिए, जो भी छोटा बड़ा हो। तो इसकी चौड़ाई टोटल यहाँ पे बयालीस इंच है। खोलने के बाद ये फोर फोल्ड में आ रहा है। तो लंबाई मैं बता दूँ आपको कितना बनाना है। तो स्ट्रेट सलवार की लंबाई अड़तीस इंच बनाना है। इसमें तीन प्लस करूँगी नेफा के लिए, उसके बाद में टोटल इकतालीस इंच होगा। उसमें मैं बेल्ट में माइनस करूँगी नौ इंच। उसके बाद में टोटल लेंथ में घेर वाली लेंथ मैं कट करूँगी बत्तीस इंच। तो ठीक है, बेल्ट बाद में कट करूँगी, पहले लेंथ ले लेती हूँ बत्तीस इंच पे। यहाँ टोटल मैं बत्तीस इंच पे निशान लगाऊंगी। तो ये निशान आप अपना हिसाब से कम ज़्यादा भी रख सकते हैं, सेम मेजरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे लंबाई मैं ले ली हूँ। अब यहाँ से मैं मोहरी लूँगी, साढ़े सात इंच फिटिंग रखना है और आगे से एक इंच एक्स्ट्रा ले लूँगी, यानी साढ़े आठ इंच पे टोटल निशान लगा रही हूँ। पाकिस्तानी स्ट्रेट सलवार में थोड़ा लूज लूज रहता है, अपना हिसाब से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं अपनी पसंद से ये लेंथ। अब हम आसन में आ जाते हैं। तो आसन के लिए मैं यहाँ पे दस ले रही हूँ, क्योंकि यहाँ दस इसलिए ले रही हूँ कि बेल्ट में नौ इंच कट करूँगी तो उसमें तीन इंच मार्जिन चला जाएगा नेफा के लिए और सिलाई जॉइंट के लिए, तो बच जाएगा उधर छः इंच, इधर दस इंच, सोलह इंच। तो टोटल फिटिंग सिलाई होने के बाद में साढ़े चौदह इंच बचेगा आसन। ठीक है फ्रेंड, इसलिए आपको दस इंच पे निशान लगा के यहाँ से आसन ले लेना है। तो इस तरह से आप निकाल पाओगे तो आप आसानी से मेजरमेंट करके बड़ा छोटा का भी हो जाएगा फ्रेंड। अब इस आसन से लेकर मोहरी से इस तरह से फीता आपको तिरछा रखना है और फ्री हैंड से आपको निशान लगाना है। और आसन में निशान लगाते समय क्रोच एरिया के पास में हल्का सा गोलाई आपको देना पड़ेगा, जिससे आपका सलवार खींचे ना फ्रेंड। ये देख सकते हैं हल्का हल्का मैं गोलाई दे रही हूँ और सामने से मियानी वाली सलवार कट करूँगी, इसलिए ज़्यादा इसमें कौसेप नहीं दी हूँ। अब इस निशान पे हम कट कर लेते हैं। तो आसान है बिल्कुल स्ट्रेट Salwar Cutting करना फ्रेंड। ये कट हो चुकी है फ्रेंड सलवार स्ट्रेट की। अब इसे हम कुछ नहीं करेंगे, बस अब हम इसको साइड में थोड़ा सा नीचे से एक इंच हम यहाँ पे एक्स्ट्रा लेकर यहाँ से मिला देंगे। ठीक है, मोहरी के पास से आप जैसे देख रहे हैं एक इंच से पौने एक इंच तक आप माइनस कर सकते हैं नीचे मोहरी में। तो इस तरह से आपको डाउन कर देना है मोहरी में। अब यहाँ डाउन करने के बाद में ऊपर सेंटर में भी हम थोड़ा डाउन करेंगे। तो देखो फ्रेंड, हाफ इंच में डाउन कर रही हूँ। इस तरह से हाफ इंच लेकर थोड़ा सा आगे सूत बढ़ाना है और बढ़ाते हुए यहाँ पे इस तरह से निशान लगा के कट करते हुए मिला देना है। तो आपको आसन तक नहीं कट करना है, बस यहाँ से लेकर आधे दूर से आधे तक कट करना है और यहाँ पे सेंटर में एक नोचिस लगा देना है। ये दोनों नीचे ऊपर मैं हल्का हल्का क्यों कट की हूँ फ्रेंड, मैं आपको बताती हूँ।
ये सलवार आपको झूले ना इसलिए। अब हम miyani और बेल्ट कट करेंगे तो ये बचे हुए फैब्रिक से जो तिरछा फैब्रिक देख रहे हैं इसको डबल में बिछाऊंगी। इसके ऊपर एक और ये तिरछा फैब्रिक को बिछा के बेल्ट में यहाँ पे टोटल चौबीस इंच कट करूँगी, क्योंकि हिप के हिसाब से मैं कट कर रही हूँ बेल्ट, ठीक है। तो चौबीस इंच यहाँ पे मैं चौड़ाई ले लेती हूँ और लंबाई नौ इंच लूँगी, ठीक है फ्रेंड। तो इस हिसाब से आप लोगे तो आपका कमर में यहाँ पे टाइट नहीं होगी फ्रेंड। तो लेंथ टोटल मैं यहाँ पे नौ इंच लेकर फीता को बराबर कर रही हूँ और यहाँ से कट करके इस तरह से निकाल लूँगी फ्रेंड। अब ये कट हो चुकी है। अब इसको कैसे जोड़ना है, यहाँ से दो पल्ला निकाल लेना है फ्रेंड। और निकालने के बाद यहाँ से देखिए जैसे नोकीला वाला जो फ्रेंड देख रहे हैं फैब्रिक को, इसको अपोजिट में रखना है। देखिए घुमाते हुए इस तरह से अपोजिट में रखेंगे और ज्वाइंट करेंगे तो कुछ इस तरह से बेल्ट ज्वाइंट होके यहाँ पे गोलाई आ जाएगा चौबीस इंच। तो इसी तरीके से आपको ज्वाइंट करना है दूसरा वाला पल्ला। तो एक पल्ला ज्वाइंट करना सिखा दी हूँ, दूसरा भी सेम ज्वाइंट कर लेना फ्रेंड। करने के बाद यहाँ पे बेल्ट अब तैयार रखना। तो ये इस तरह से बेल्ट में जोड़ के रेडी रखूँगी। अब यहाँ पे miyani कट करूँगी। तो miyani दो पीस में कट होना है। तो फिर यहाँ पे फोर फोल्ड में मैं बिछा ली हूँ miyani की लेंथ चौड़ाई मैं बता दूँ आपको अढ़ाई इंच चौड़ाई लूँगी और साढ़े छः इंच लंबाई, ठीक है फ्रेंड। इस तरह से निशान लगाते हुए अब इस निशान को यहाँ से बराबर कर लेंगे और तिरछा फीता रखते हुए यहाँ मिला लेंगे और नीचे से हाफ इंच डाउन करेंगे। इस तरह से हल्का सा गोलाई भी मिल जाएगा। तो miyani इस तरीके से कटिंग आप करते हैं तो बहुत अच्छी तरह फिटिंग बैठेगी फ्रेंड। अब बड़े के लिए छोटे के लिए इस तरह से ही कट कीजिए, फिर आपका miyani बिल्कुल आसान तरीके से कट जाएगी। अब दोनों को स्टिच कैसे करना है चलिए अब हम आपको बताती हूँ। तो सलवार को ओपन कर लेना है और यहाँ से एक फैब्रिक को निकाल लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैं एक फैब्रिक को निकाल के यहाँ पे हटा देती हूँ। अब यहाँ में हम लगाएंगे miyani. तो ये miyani कैसे लगाएंगे देखिए फ्रेंड, इसके ऊपर सीधे में रखना है, इस तरह से लगा के सिलाई कंप्लीट करना है, ठीक है। डबल डबल सिलाई लगाना है। अब दूसरे साइड में सेम हम तरीके से यहाँ पे miyani को अटैच करेंगे। एक सलवार में दोनों साइड miyani अटैच होती है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड miyani कुछ स्टिच करने के बाद में आपको इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ पे सिलाई हो चुकी है, आसन को फैला देंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आसन दूसरा वाला उठाएंगे और सीधे में सीधे मिलाते हुए क्रोच एरिया के पास जो miyani देख रहे हैं अटैच हुआ है उसी तरीके से हम रखेंगे और यहाँ पे miyani को कंप्लीट करेंगे। तो इस miyani के ऊपर से सिलाई करेंगे और यहाँ से miyani में सिलाई लगा देंगे। अब देखो फ्रेंड यहाँ पे फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला दोनों ज्वाइंट हो चुकी हैं। हाई से दूरी मैं चार इंच रखूंगी दोनों साइड से फ्रेंड। तो साढ़े तीन और चार इंच की दूरी इस तरह से हाई से आप निशान बनाना है। इसके बाद हम यहाँ पे प्लेट लगाएंगे। तो प्लेट आप उसी हिसाब से लगा सकते हैं बेल्ट के हिसाब से फ्रेंड। तो बेल्ट हमारा जितना चौड़ाई लंबाई है उसी हिसाब से यहाँ पे चुनर बैठेगी। तो मेरे यहाँ पे चार चार प्लेट आ रही है दोनों साइड से।
और बैक साइड में सिर्फ दो प्लेट डालूंगी यहाँ पे सेंटर में, जहाँ पे यहाँ miyani लगा हुआ है जॉइंट है, यहाँ पे दो दो इंच दोनों साइड से प्लेट लेकर यहाँ पे स्टिच लगा दूंगी। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हो चार प्लेट राइट साइड में, चार प्लेट बैक साइड में मैं लगा दी हूँ एक दूसरे की ओपोजिट में फ्रेंड। तो बड़े बड़े प्लेट लगाने हैं, यहाँ पे छोटे छोटे नहीं लगाने हैं। तो फ्रेंड बिल्कुल इसी तरीके से आपको लगाना है। और बैक पल्ले में भी यहाँ दूरी देखिए दो दो इंच का गैप देकर मैं लगाई हूँ दो प्लेट। तो ये प्लेट लग चुकी है फ्रेंड। अब यहाँ पे हम कमर ज्वाइंट करेंगे तो बेल्ट ले लेंगे, बेल्ट हम ज्वाइंट कर लिए हैं। सिंपल जैसे नॉर्मल बेल्ट हम जोड़ते हैं सलवार में उसी तरह का हम ज्वाइंट करेंगे, सिर्फ बिना नेफा बनाए क्योंकि इलास्टिक लगाना है। तो अब यहाँ पे हम कैसे ज्वाइंट करेंगे वो तरीका आप समझ लीजिए। आप इस तरह से सेंटर पहले निकालिए सलवार की, तो सेंटर के हिसाब से यहाँ पे बिछा के आपको रख लेना है, ठीक है फ्रेंड। आपका जो भी सेंटर हो इस तरह से मार्क लगाइए या छोटा सा नोचेस लगाइए और साइड में भी यहाँ पे निशान लगा लेना है और दूसरे साइड में भी यहाँ निशान लगाना है। अब इसी निशान के हिसाब से गोलाई में आपको इक्वल जॉइंट कर लेना है डबल डबल सिलाई से फ्रेंड। तो यहाँ पे हम जॉइंट करके आपसे मिलते हैं फ्रेंड। तो यहाँ देखो फ्रेंड, जैसे मैं आपको बताई हूँ बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ पे जॉइंट करके यहाँ पे ऊपर में भी हम एक सिलाई पतली सी लगा दिए हैं टॉप की सिलाई, ठीक है फ्रेंड। अब यहाँ पे आप चाहो तो नाड़ा वाली नेफा भी बना सकते हैं। जैसे अगर आप नाड़ा वाली नेफा बनाना चाहते हो तो बना सकते हैं। अगर आपको इलास्टिक बनाना है तो मैं इलास्टिक बता दूँ। तो कमर यहाँ है मेरा छत्तीस इंच, उसमें चार माइनस करके टोटल बत्तीस इंच रखी हूँ, ठीक है फ्रेंड। इस तरह से हम ज्वाइंट करेंगे इसको। तो यहाँ पे एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इलास्टिक को गोल कर लेना है। गोल करने के बाद में यहाँ नेफे के दो इंच नीचे हम रखेंगे इलास्टिक। इसको इस तरह से फोल्ड करना है, चारों तरफ में फोल्ड आप इस तरह से करके आपको एक सिलाई लगा के अटैच करना है। उसके बाद में एक सेंटर में भी सिलाई लगा के आपको फिक्स कर लेना है। तो ये बिल्कुल आसान है इलास्टिक लगाना। अगर आपको नहीं आता है तो मेरे चैनल पे अपलोड है, वहाँ से देख के सीख सकते हो फ्रेंड। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड, हाई इसकी टोटल पंद्रह इंच आ चुकी है। अब यहाँ मोहरी पे हम अटैच करेंगे बुकरम वाली पट्टी। तो ये बुकरम वाली पट्टी को हम फैब्रिक पे चिपका लिए हैं। इस तरह से सीधा में रखेंगे दोनों मोहरी के ऊपर में। तो दोनों मोहरी के बराबर मिलाते हुए इस तरह से लगाना है सिलाई और पलट के उल्टे की तरफ में सिलाई को इस तरह से फिनिशिंग देना है। इसके ऊपर आप चाहो तो कोई डिजाइन भी दे सकते हो या चार सिलाई दे सकते हो। मैं यहाँ चार सिलाई देने के बाद एक बड़ी सी झिकझैक लगा दी हूँ। इसके अंदर में छोटी छोटी झिकझैक नॉर्मल मोहरी पहुँचे तैयार कर ली हूँ फ्रेंड। तो ये पहुँचे तैयार हो चुकी हैं फ्रेंड और साइड का सिलाई भी कंप्लीट कर ली हूँ, यानी सेंटर का जो सिलाई होती है सलवार की सिलाई कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड ये रेडी हो गया पाकिस्तानी स्ट्रेट सलवार। तो miyani वाली pakistani straight salwar आपको कैसा लगा कटिंग और stitching आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड। अगर इजी लगा तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में।